महा में हिश्वराचार अभिनव गुप्त की जयनती के उपलक्ष में आयोजित आज की इस परिचर्चा में आप सभी का हार्दिक भिन्यंदन और स्वागत है आज की ये परिचर्चा डिपार्टमेंट अफ संस्कृट गुरु नानक देव उनिवस्टी अमरिच सर्थ की ओर से आयोजित है और इस परिचर्चा के जो कन्वीनर हैं डॉक्टर विशाल भार्दवाच संस्कृत विभाग गुरु नानक देव उनिवस्टी अमरिच सर्थ स वो हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं तो आज का जो विशय है इस जयनती के उपलक्ष में और जयनती के उपलक्ष में इसलिए ये विशय लिए गए हैं ताकि अभिनव गुप्त की जितनी अभिनवता है उसके सभी आयामों को हम एक एक करके देखें समझें क्योंकि हम लोगों की बुद्धी उतनी ना तो व्यापक है ना विस्तृत है ना उतनी सूक्षम है कि हम अभिनव गुप्त के सभी आयामों को एक साथ समझ लें तो अपनी-अपनी अल्प बुद्धी के अनुकूल हम लोग उनके एक-एक पक्ष को विद्वानों से, विद्यूशियों से समझने का प्रयास कर रहे हैं ताकि हम हमारी बुद्धी का भी विस्तार हो और उस योग्य बनें कि उस महान अभीने गुप्त का जो ग्रत्यत्व है उनकी जो रचना धर्मिता है उनके जो अनुभव है उनको हम योग्य बन सके दूसरी बात यह है कि इस तरह के जयनती को मनाने का एक बहुत विशेश कारण है वो ये कारण महत्व का इतना नहीं है कि वो हमारे पूरवज है और उनकी ये ये कॉंट्रिबूशन रही है उससे भी अधिक जो महत्व का कारण है वो कारण है कि वो उनका उद्वोधन करना हम जैसे लोगों को जो अपनी सुख सुविधाओं में भूल जाते हैं कि हम मनुष्य होने के नाते हमारी ज्ञान के प्रती शुद्धा होनी चाहिए ज्ञान के प्रती जिग्यासा होनी चाहिए अपनी सुख सुविधाओं के कारण जब हम भूल जाते हैं तो आचारे अभिनव गुप्त हम लोगों को जंजोडते हुए वो हमें ये कहते हैं जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि पाशानान प्रती बक्तु कह शुनुत भो युश्मान ब्रुवे जंगामाह शयत थाय मनर्थ अर्थ सरने कोयम बृथे बृथे बोध्यमाह क्या कहते हैं हमें उद्बोधित करते हुए प्रबोधित करते हुए वो क्या कह रहे हैं कि ऐसी वानी पत्थरों के प्रति कौन कहने का साहस करता है कौन कहेगा पत्रों को थोड़ी कहना किसी ने लेकिन हम जैसे लोगों को संबोधित करते हुए कहते हैं हे जीवित लोगो शब्द क्या इस्तिमाल कर रहे हैं? जीवित लोगो मैं तुम्हें संबोधित कर रहा हूँ तुम शया से उठकर अनर्थ रूपी अर्थ के पीछे दोड़ने का क्यों व्यर्थ उद्यम कर रहे हो? कितना सुंदर शब्द है? यदि शांभव संबोध रूपी धाम में एक शण के लिए भी प्रवेश कर लोगे तो सत्य को स्वयम जान जाओगे और फिर हमारी इन शास्प्रोक्त वर्णिकाओं का कोई प्रियोजन नहीं रहेगा यानि कि स्वयम भी अपने छोड़ देते हैं कि वो हमें इतना अग्रेसर करते हैं इतना उद्यम योग्या बनाना चाहते हैं कि हम स्वयम शिवता को अनुभव कर सकें प्राप्त कर सकें तो ऐसे अद्भुत व्यक्ति को उनके व्यक्तित्तों को जो हमें उत्वोधित कर रहे हैं रिशियों की तरह तो मुझे लगता है कि उनकी जयंती मनाना तो हमारा धर्म बनता है वो हमारे पर रिण है कि हम उनको स्मरण करें और अपने शिवता के मार्ग पर अग्रिसर हूँ, तो ये तो कारण मैंने आपको बताया, लेकिन विशे के बारे में मैं अभी आप से चर्चा करूँगा, लेकिन उससे पूर्व, मैं आमुंत्रिक कर रहा हूँ, डॉक्टर विशाल भारद्वाजी को, स्तंस्टित वेभाग गुरु नानक देव उनिवस्टी अमरित सर से, कि वो आज के हमारे मुख्य वक्ता, प्रुवेसर डॉक्टर शिवानी शर्माजी से हमारा परीचे कराएं, और साथ ही उनका स्वागत करें, और साथ ही हमारे साथ जुड़े हुए जितने भी लोग हैं, जितने भी प्रतिभ हैं, सम्मानेत अतिति हैं, उन सब का भी वो अभिनंदन और स्वागत करें, धन्यवाद रख साथ, तो आज के इस कारेकरम में आज का जो वेबिनार अभिनव गुप्ट जी के पर किया जा रहा है, इसमें आज के हमारे जो रिसूर्स परसंटर डॉक्तर शिवानी शर्माज हैं, तो इससे पहले भी मैडम आपने हमारे साथ दो हुजार बाइस में इसी श्रेंखला में आपने एक संदरे अनुभूती दर्शन एवं अचारे अभिना गुप्त इस विशे पर अपने विजार प्रस्तुत किये थे, और आज कुना हमारा ये सोभागय है कि वी शिव अ तो आशा है कि वी आपके इन वचनों को सुन करके आपके इस लेक्शर से हम सब बहुत अधिक लाभानवित होंगे और हमारे साथ और भी अन्य विश्व विज्यालियों से और अन्य संस्ताओं से जो लोग जुड़े हुए हैं, इनका भी मैं हार्दिक अभिनंदन और स्व धन्यवाद डॉक साथ, बहुत बहुत आभाद, जैसा कि आप अपना विश्य देख पा रहे हैं, और मुझे लगता है कि विश्य बढ़ा रूचिकर है, और बौधिक होने के साथ साथ ये हमारी परंपरा का, हमारे पुर्शाद का लक्ष भी है, तो इस विश्य को जितना ह हम जानते हैं, एक बार उसको हम देख लिए और फिर उसके बाद हम विद्वान वक्ता से निवैधन करेंगे कि वो हमारा इस विश्य में मार निर्देशन करें, और बिशा निर्देश करें कि हम इस विश्य को कैसे समझें। विशय आप लोगों के सामने स्क्रीन पर बड़ा स्पष्ठ है कि शिवाद्वय दर्शन एवं आचार अभिनव गुप्त और दार्शनिक पुनरावलोकन अब जब आप ये देखते हैं मैं आपसे दो तिन बातें करना चाहता हूं कि देखे सामाने रूप से हम फिलोसफी और दर्शन दोनों को एक करके मान लेते हैं लेकिन जब आप दर्शन को दृष्ठी के अर्थ में देखते हैं देखना जिसे आप कहते हैं तो देखना क्या है और देखना कैसे है, इस दृष्टी से जब आप अभिनव गुप्त की शरण में जाते हैं, तो वो आपको कई आयामों से परिचित कराते हैं, और इसी के लिए हमने विद्वान बक्ता को आज आमंत्रित किया है, कि वो हमें इस सारे आयामों से परिचित कर देखने जाते हैं, गुरु के दर्शन, माता पिता के दर्शन, देवता के दर्शन, मंदिर में आप दर्शन करने जाते हैं, आप फिलोसफाइस नहीं करने जाते हैं, तो इस दृष्टी से जब आप दर्शन है, तो दर्शन के दो ही प्रशन हैं कि देखना क्या है और कैसे द जरूरत है इतने से काम चल सकता है लेकिन हमारी बहुत एकता हमें संतुष्ट नहीं होने देती तो इसलिए हम अभिनोग की वैचारिकता से जानना चाहते हैं कि शिवा द्वय शब्द से हमारा क्या अभिप्राएख दूसरा शब्द जो सबसे जादा मुझे प्रभाविक करत है दर्शन में वो है सौंद्र्य पक्ष कि सौंद्र चक्यों कि अध्वय में ये जो आप नीचे स्लाइट देख रहे हैं लोट इसन नॉन डौलिजमि तो एक ओकर के क्या करेगा, तो अद्वय में संधर्य पक्ष क्या होगा, जैसा कि आप यहां पर देख भी पा रहेंगे, जो चित्र है, अलांकि यह बहुत प्रभावी चित्र नहीं है, लेकिन फिर भी आप देखें, तो पूरे का पूरा संधर्य दर्शन यहां पर उबर कर आता है, तीसरा पक्ष दर्शन में और आता है, वो है भाव पक्ष, कि हम भक्ती पूर्वक उन सब चीजों को देखते हैं और भक्ती के माध्यम से ही हम अद्वयता का अनुभव करते हैं, चाहे वो बैशनव हैं, चाहे श्याक्त हैं, चाहे शैव हैं, या अन्यु सब दर् जैसे हमारे संबंधों में हम अद्वायता का व्यभार करते हैं, जैसे पिता पुत्र के साथ एक अद्वायता का अनुभव करते हैं, पुत्र को कष्ट होता है तो पिता में वो बेचैनी माक, जो है कष्ट में है तो बेटी को बेचैनी, तो एक अद्वायता का वो भी पक्ष है तो क्या अभिनों गुप्त इस विशे में भी हमारा कोई मार्टिन अडिशन करते हैं कि नहीं करते हैं ये तो दर्शन की दृष्टी से मैंने आप लोगों से बात की जिसको मैं फिलोस्फी से थोड़ा सा अलग करके रखना चाहता हूं और समय आने पर फिलोस्फी वर्सिस दर्शन शब्द के उपर भी हम एक चर्चा रखेंगे निकट भोविश्य में लेकिन एक पांच्वा पक्षुप को भी हम थोड़ा सा ध्यान दे लें यहां पे बिलकुल नीचे की और अगर आप आ जाएं तो जब आप विज्ञान की दृष्टी से देखने लगते हैं तो आपको क्या ऐसा नहीं लगता कि E is equal to mc square जब आप कहते हैं energy is equal to mass तो क्या वो अद्वाइता की बात नहीं कर रहे हैं कि mass और mass is convertible to energy, it can transform into mass, mass can transform into energy, तो क्या यह अद्वाइता की यही बात नहीं कर रहा है विज्ञान और दूसरी तरफ जब आप quantum physics की बात भी करने लगते ह तो जहां पर particle जो है वो कभी वेव की तरह विभार करता है और कभी वेव पार्टिकल की तरह विभार करने लगती है तो क्या इसको हम अद्वाइता को कैसे समझें और उसमें उस अद्वाइता को शिवता के साथ कैसे जोड़े ताकि वो कल्यान मय हो वो हमारे लिए उपकार करने वाली हो मंगल में हो हमारे तो इन सब बातों को समझने के लिए हमारे पास जिनकी हमशरण में आ जाए हैं वो हैं योगी, तांत्रिक, दाशनिक, भक्त, साहित, शास्त्री, संकीत, ग्यव, कवी, बेद, ग्यव, सिद्ध, सादक और भी जितने भी आपने लगभग पचासे अधिक जो उनके ग्रंत हैं, जिसमें क्रम स्तोत्र, भैर स्तोत्र, ईश्वर, पत्य भिग्या, विमर्षणी, तंत्रा लोग, तंत्रसार, अभीनो, भार्ती, आदी, आदी, ये सारे के सारे वहां पर उपलक्त हैं, पूरी संख्या मुझे गिन आज की मुख्य बक्ता को मंच पर एक दो बातें और समझ लें, क्योंकि अभिनव गुप्त को जानने और समझने के लिए आपको उनके शब्दावली से परिचित होना बहुत ज़रूरी है, और इस में आप देख सकते हैं कि प्रकाश, विमर्ष, शब्दु का अर्थ, जैस इसकी तरह भैरोव का स्वरूप, आभास्ता, स्वातंत्र, पतिपशूपाश, प्रतिभाव, महासाहस्वृत्ति, आदी-आदी इनकी हमचर्चा पहले भी कर चुके हैं, लेकिन ये शब्दावली है जिसको पकड़ी बगार, ये हमारे अस्त्र शस्त्र है, ये हमारी ढाल भी है और हमारे शस्त्र भी है तो इन ही के माध्यम से हमें ज्ञान के ख्षेत्र में अग्रसर होना है जहाँ जहाँ भी अज्ञान की बादाइं आएंगी उनको हमें अविनो गुपत द्वारा-प्रदत इन अस्त्रों शस्त्रों से उनको काटते हुए, उस मार्ड पे स्व non-duality why should we talk about all this non dual non duality because it gives us liberation from ego it makes us believe in consciousness it makes us walk on spiritual path it makes us understand oneness or non duality itself it makes us look inwards and also it makes us to see the universe within this way we should talk about non-duality in the sense that we know that we know that it is not my quotation that I have not written it but it has to be applied to me but the small thing that I am with you is that the non duality nature of Kashmir Shaivism is reflected in the principle of Cosmogony or creation origin of the universe it is a tradition that describes the objective manifestation of all objects in the world existing as one with the universal subject called divinity and only appearing as different from the fine art subjects so kul milaakar ki ye non duality ki haemari samaj hai is saare mark par is saare vistar ko aggressor karne ke liye is ma directed disha dhenne ke liye haem amantrit kar raha hai professor dr. Shibani Sharma ji ko ki wo in saare vishyou ko dhyan me rakhte hoi ki jo vishyash rup se hum ne joh vichar pakksh hai saundari pakksh hai bhaav pakksh hai vivaar pakksh hai aur agar sambh ho to vijyyan ke pakksh se bhi haem in sabhi vishyou ki wo agresor hoon to onse ma nivetan karta hoon ki wo sare is vishyep hai laghag agle 30-35 minupte haemari saath baat cheet karne aur uske baad pher hum krashnotar aur baakki sab tupni hoon ko lengge. Professor dr. Shibani Sharma. Ji. Ayojuku ka vishyashkar dr. Vishal Bharadwajji ka aur ashutur shi ka bhoat bhoat dhannyavad. पूरे भारतिये समाज को आचारय अभेनव गुप्त जयनती और निर्जला एकाच्छी की हारदिक शुब कामनाए और अपने गुरू रिंध अग्रजों को प्रणाम करते हुए और इस मंच पर बोलने के लिए जिन ग्रंथों को पढ़ा उन ग्रंथों के लिखकों को प्रणाम करते हुए अपनी बात को बढ़ाऊंगी, especially महा महुपाध्याए गोपीनाच जी और कांती चंद्रपांडे ये दो इनके काम को पढ़े बिना मुझे लगता है कि काश्मीर शाइविजम या काश्मीर शाइव परंपरा के बारे में बात करना बड़ाई अपने आप में एक unjust act माना जाना चाहिए तो उनको भी प्रणाम करते हुए मैं अपनी बात को रखती हूँ तो मेरा ये मानना है क्योंकि दर्शन परंपरा की एक छात्रा होने के नाते से मुझे लगता है कि ये एक हमारे स्वभाव में है कि हम दर्शन या दर्शनिक समस्या को या किसी दर्शनिक या दर्श्टा को अगर समझना है किसी की दरिष्टी को समझना है तो क्या-क्या पध्धियां हमारे सामने उपलब्ध होती हैं ये पहला प्रशन है तो मुझे ऐसा लगता है कि दो मुख्य रूप से दो पधतियां उभर कर आती हैं और भी हो सकते हैं दृष्टियां उसको देखने की पर दो में से एक तो ये है कि हम उस दृष्टा के उस जिसने अन्मेशन किया है उसके सिध्धानतों पर चर्चा करें और अभिनव गुप् स्ट्यभिग्या, सामरस्य, समावेश, सहरदय ये कुछ ऐसे सिध्धानत हैं जिनके संदर्भ में और भी जैसे कि यहां पर बहुत दिखाई दिये अभी आपको दिखाए गए तो ऐसे बहुत से सिध्धानत हैं जिनको हम कहीं न कहीं जैसे मलत्रए, स्वातंत्र, आभास य इनको समझते हुए हम आचारे अभिनव गुत की कॉंट्रिब्यूशन पर बात कर सकते हैं, चर्चा कर सकते हैं, दूसरी दृष्टी से ये भी हो सकता है कि हम उनकी कृतियों को उठा लें, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी टेक्स जो है वो बिना गुरु के शायद अ आवश्यक है, तो मुझे लगता है कि ये दो पैरमीटर्स हैं, लेकिन इसके इलावा एक और जो एजी मैं कहूंगी कि एक थोड़ा सा सुगम उपाय है, वो ये है कि हम उसकी तत्व मीमानसा और उसकी ज्यान मीमानसा को पकड़ने शुरू में, तो उसकी तत्व मीमानसा को अपलब्ध होने लगे हैं, तो कहने का मुझे लगता है, ये कहने से मुझे चुकना भी नहीं चाहिए, कि चाहे वो साइंस है, क्योंकि साइंस की बात की गई और दर्शन, चाहे वो साइंस है, चाहे वो philosophy है या दर्शन है, प्रतेक academic field की अपनी अपनी पूर्व मानेताइं होती हैं और अगर हम और गहरे में उतर कर देखें तो उन पूर्व मानेताओं को जो आपका तत्व मीमानसा है वो स्थापित करता है वो प्रपोज करता है और उसकी ग्यान मीमानसा जो है उसको rationally, logically, within a system उसको establish करने की logically validation देता है कहने का भाव यह है कि epistemology जो है जो उसकी ग्यान मीमानसा है जो उसके तत्व मीमानसी है जो सिध्धानत है उनको एक validate करने का काम करता है तो यह चाहिए science में भी देख लीजे आप उठाकर वो लोग matter को लेकर चल रहे हैं और हमारे यहां प कर चल रहा है तो दोनों अपने अपने तरीकों से उन principles को establish करने के लिए एक logical एक तरहां से system बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं कुछ ऐसे नियम जिसके तहट कोई ऐसा blue chart बनाने की कोशिश कर रहे हैं जिसमें उसको establish किया जा सके तो इसलिए ज्यानक शेत्र कोई भी हो प् प्रमे और प्रमाता के संबंध को समझाने का पूरा एक तरहां से मुझे लगता है कि पारफर्मेरिया है उसका main area जो है प्रमान विद्या का वो यही है कि प्रमे और प्रमाता को समझने का प्रयास में हमारे लिए सहायक होते हैं लेकिन अब समस्या यहां उत्पन होती है कि जो metaphysics है या जो तत्व मिमान सा है उसका जो धे है या जो उसका लक्ष है या जो उसके जो objectives हैं वो प्रत्यक्षगत नहीं होते हैं और जो चीज प्रत्यक्षगत नहीं है उसको समझना और भी कठिन हो जाता है क्योंकि प्रत्यक्ष द्रिश्टी से तो आप उसको जादा बदाया जा रहा है, वो मुझे लगता है डिबाटवल हो जाती है, तो ऐसमें मोझे लगता है कि कहीं न कहीं हमारे जो प्रमाण विदया हैं, जो जिसकी मैं बात कर रहे हूं वो कहींना कहीं fail होने लगता है, एक सीमित उसके validation की एक सीमा बन जाती है और बुधि तर्क कहीं न कहीं विफ़ल होने लगता है तो ऐसे में मुझे लगता है की जो शब्द के माध्यम से जो ज्यान हमें उपलब्ध होता है या शब्द प्रमान के माध्यम से जो ज्यान है वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है उसका महत्वपूर्ण कहीं बहुत जादा बढ़ जाता है और ऐसे संदर्भ में जो कृतियां है जो दर्शनिक है उसने जो कहा है जो अपने क्रंथों के माध्यम से कहा है वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि वो ही एक सोर्स हम जहां से उनके सिध्धान्तों को समझ सकते हैं तो इसी चीज को और भी अगर हम देखें कि मान लीजी कि ये भी प्रश्न उठ सकता है कि फिर अगर हमें शब्द के माध्यम से ही चलना है तो फिर वो श्रवन, मनन, निदी, ध्यासन की जो हमने इतनी शक्षा दे रखी है उस को हम फिर क्या एकदम एक विश्वास और श्रद्धा का ही विशे मान लेंगे तो मनन जो है उसमें जो विचार शीलता है वो फिर कहां जाएगी तो मुझे लगता है कि ऐसा नहीं है फिलोसिफी और जैसा कि पहले भी बात की गई तो श्रवन, मनन, निदी, ध्यासन की बका कहीं अंतर है और फिलोसिफी एक राशनल इस्टाब्लिश्मेंट ऑफ आइडियास है जबकि दर्शन जो है वो अनुभूती विशयक है, अनुभव के उपर आधारित है और वो जो अनुभव है वो बहुत सीधा-सीधा आपके कहीं ना कहीं सेल्फ से जुड़ा है, सेल्फ कल्चर से जुड़ा है, सेल्फ ट्रांस्फरमेशन से जुड़ा है, सेल्फ रियलाइजेशन से जुड़ा है, जो बहुत ही ग्राउंड रियालिटी पे एक तरहां से सेल्फ एंकाउंटर जिसको हम कह सकते हैं, उसके उपर आधारित है और मुझे लगता है कि यही विशय जो होते हैं, इनको प्रत्यक दर्शन अपनी अपनी तरहां से कही न कहीं चाहिए वो ग्रीक दर्शन है या कोई भी दर्शन है, वो अपनी तरहां से उसको समझाएगा ही समझाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि यह केवल भारत में ही उपलब्ध है, हैनरी बर्गसां क का एक बहुत सुन्दर कोट है जिसमें यह समझाने की कोशिश करते हैं कि वहां पे भी यह समस्या है कि बोहत से ऐसे दर्शन के विशैं हैं जिसको आप प्रत्यक्ष रूप में नहीं समझ सकते हैं उसको अनालिशिस के माध्यम से नहीं समझा जा सकता, तो उसको वो शब्द जो शब्दावली यूज़ करते हैं, वो है कोर और पेरिफरी की, तो जब तक वो कहते हैं कि हम पेरिफरी पे घूम रहे होते हैं किसी विशय को लेके, किसी सिध्धानत को लेके, तो वो पेरिफरी में जो है सब relative understanding उपलब्ध होगी, analysis उपलब्ध होगा, सब कुछ relative ही रहेगा वहाँ पर, और वहाँ पर केवल perspectives create होगी, तो वो perspective create करना मुझे लगता है कि philosophy का विशय है, लेकिन दर्शन का विशय जो है, वो core में उतरना है, ऐसा Henry Bergson कह रहे हैं, कि core में उतरना जो है, जो मतलब विशय के साथ अपना तादात में स्थापित करना है, और यही आगे चलके, अभिनव गुप्त में देखेंगे, तो सहरिदयता का सिध्धान्त बनता है, कि जब तक आपने अपने आपको अलाव नहीं किया, सहरिदय बनने के लिए अलाव नहीं किया, आपने आपको आपने उतरने का, सम्मर्ज करने का आपने अलाव नहीं किया अपने को, तो शायद दर्शन महा पर अभी पूरी तरह से अपना सफलता को प्राप्त नहीं हो पाया है तो यह जो है मुझे लगता है कि perspectives, relativity और एक core की जो दुविधा है ये हमेशा बनी रहेगी और उत्तर केवल जो perspectives वाला या जो periphery वाला जो परिफ्रेक्ष है वो केवल प्रशनों को उत्पन करेगा और core वाला जो area है, core वाला जो विशय है वो हमें allow करेगा कि हम उत्तर को शायद खोज ना पाएं लेकिन उत्तर को महसूस जरूर कर सकेंगे तो मुझे लगता है कि आजार या अभिनव गुप्त भी उन्हीं तत्यों की बात कर रहे हैं उन्हीं principles उन्हीं doctrines को establish करने की बात कर रहे हैं जो उन्होंने अनुभूत की हैं ऐसा नहीं है कि सिरफ आचारे परंपरा में केवल आचारे अभिनव गुप्त आ रहे हैं उधर शंकर भी आ रहे हैं रामा नुश भी आ रहे हैं सभी आ रहे हैं लेकिन उन्होंने अपनी अपनी बात को किस तरहां से समझा और उसको कैसे कैसे प्रतिपादित किया ये उनका अपना विशेश अधिकार रहा है तो उस चीज के संदर्भ हमें मुझे लगता है कि जब हम अद्वयवाद की बात करेंगे और स्पेशली शैवाद्वाई के बारे में हम बात करेंगे तो उसमें मुझे है कि सीधा सीधा प्रभाव जो है हमारे इस विचार से शुरू होता है कि there is a difference between reality and appearance and we all understand that appearance is not reality कोई ना कोई क्राइटीरिया है जिसके आधार पर हम ये सिद्ध भी करते हैं मानना तो चलो एक केवल विश्वास की बात नहीं है हम उसको सिद्ध करते हैं कि appearance जो है वो real नहीं है तो वो reality की जो परिभाशा है वो अधिकतर हमें सत्यम्यानमनंतम इसी रूप में उपलब्ध होती आ रही है लेकिन जो देह की स्थिती है देह का जो उसमें put some put लगता है appearance में वो हमें कहीं ना कहीं convince करती है वो कहीं ना कहीं हमें rationally establish करने के लिए हमें विबाध्य भी करत है इस चीज को समझने के लिए कि कहीं ना कहीं reality और appearance का जो भेध है यहीं से सारी समस्या या यहीं से सारी जो प्रश्न की जो हमारी शैली है उत्तर ढूंने का जो प्रयास है यहीं से शुरुवात होती है भारत का कहीं ना कहीं संपून जो अद्वाइत चिंतन है जिसको हम क अभिनव गुप्त का शैवदर्शन एक का उद्गम जो है निगम है वेध है और दूसरे का आगम है किन्तु परम तत्व के स्वरूप में मैं इसलिए पढ़ने में रुची रखोंगी ताकि मेरी बात थोड़ी लंबी है तो समय थोड़ा सा कम दिया गया है तो जहां जहां आवशक्ता होगी मैं उस चीज़ को थोड़ा सा एक्स्प्लेइन भी करती चली जाओंगी एक का उद्गम निगम वेध से हुआ है और दूसरे का आगम से माना जाता है किन्तु परम तत्व के स्वरूप को लेकर और उसके साक्षातकार को लेकर दोनों अपनी अपनी शैली और शब्दावली प्रयोग करते हैं और उसके माध्यम से एक ही तत्व का उपदेश करते दिखाई देते हैं। आगमित कर्ग आपर से एक ही तुमें अबहिनता लेकिन फिर भी रयोग हम उनको दो मानते हैं। अबब तो जब जागरित अवस्था को प्राप्त हो जाता है तो वो स्वपन की अवस्था भी बिलकुल अन्रियल कंसिडर हो जाती है। तो इसी की same line of thought को आप आचार अभिनव गुप्त में भी देख सकते हैं, जहां पर वो कहते हैं, तात्विक रूप से संसार है ही नहीं, और फिर बंधन की तो बात का ही क्या कहें, तो जब बंधन मिथ्य कलपना हैं, तो मुक्त होनी की क्रिया का कोई अर्थ रह नहीं जाता, इसलिए मित्र, मा किन्चित त्याजि, मा ग्रहान, दिलस, स्वस्थो, यथा वस्थिता, इसलिए मित्र, ना कुछ ब्रहन करने योगे है, ना कुछ छोड़ने, त्याजिय योगे ह जो है जैसे है जहां है विलस आप आराम करने का अर्थ केवल ये अतना है कि आप अपने स्वस्त में अपने स्वव में स्थित रहिए इतना ही बहुत है आजार अभिनव के अनुसार महेश्वर विश्वतीन भी है और विश्वमय भी है मतलब महेश्वर ही है जो ultimate principle है शिवाद वयवाद का जहां पे वो ये स्थापित कर रहे है कि महेश्वर जो है वो विश्व भी है और विश्व से परे भी है और विश्वतीन होते हुए भी व्यवाहारिक और परमार्थिक में कोई संघर्ष नहीं दिखाई देता इस दर्शन में परमार्थे तु नई कत्वम प्रिथक्त्वाद भिनलक्षणम प्रिथक्त्वय कत्व रूपेन तत्वमेकं प्रकाशते परम तत्व के विश्वतीन और विश्वमय होने से ही आचार अभिनफ की सौंदर दृष्टी में भी इंद्रे ग्राहियता कलाकृती में क्योंकि आपको अगर आप सेंसिस के या सेंश्वल प्लेजर्स को ही डिनाई कर देंगे तो आप जैसे पहले कहा रहे थे कि एस्थेटिक्स भी है उनका एक सौंदर शास्त्र भी अपने आप में पून रूप से पलवित हुआ है तो फिर उसकी कैसे आप मर्यादा को स्थापित करेंगे अगर आप सेंसिस के प्लेजर्स को ही डिनाई करेंगे तो आप एस्थेटिक्स को भी आपको डिनाई करना पड़ेगा जबकि आजारे अभिनव गुप्त ऐसा नहीं कर रहे हैं तो इसलिए वो मानते हैं कि सौंदर दृष्टी में इंद्रिय ग्राहियता बहुत आवश्यक है और कलाकृती का उचित रशास्वादन जो है तभी संभव होगा अगर हम ये छूट दें अगर हम ये माने कि इंद्रिय ग्राहियता जो है वो बिलकुल ऐसा टेस्ट नहीं है जो बिलकुल आउट ओफ दो वर्ल्ड है या अन्रियल है ऐसा नहीं है और ये तभी संभव हो पाता है और परब्रम्ह के साक्षातकार का अनुभव करवाने में भी सहायक है और शायद यही कारण है कि जब हम विश्वानात पंचानन को हम साहित दर्पन में देखते हैं तो जब वो इस चीज़ को प्रतिपादित कर रहे हैं तो वहाँ पे भी कहीन न कहीं विद्यान तरस पर शुशूनो ब्रहम्हा सवादश οगुदर तो वहाँ पे ब्रहम्ह का अनुभव और रसा स्वादन का जो अनुभव है यहीन ही इन ही ग्राउंड्स के उपर सिमिलर है क्योंकि उसमें अपने से अतीत होना परातीत होना जो है अपने को छोड़ते हुए किसी ऐसे अनुभव का हम रसा स्वाधन लेते हैं जिसकी वज़ा से हमें यह अनुभूत होता है कि एक Transcendental Reality या Transcendental Self की एक सत्ता जो है उसमें विश्वास हमारा कहीं न कहीं बनता है काश्मीर शैवदर्शन प्रत्य भृग्या दर्शन के नाम से भी प्रसित्धा है निगम, आगम, वेद और तंत्र क्या है इनका पारस्परिक संबंद क्या है ये अपनी तरह का विश्वा है लेकिन इतना कहना मुझह लगता है आवश्चक है कि भारत के सनातन और साधना परम पर आके जो बीज हैं वो इन दोनों में बराबर हमें उपलब्ध दिखाई देते हैं आगम और उपनिशदों में द्वाइत अद्वाइत द्वाइत के मूल सुत्र देखे जाते हैं यद्यपी फिर भी मुझे लगता है कि उसमें भी रुची भेद और अधिकार भेद कहीं न कहीं जरूर काम किया होगा जिसकी वजह से कुछ लोगों ने जो है किसी एक सिध्धान्त को जादा बढ़ा दिया किसी एक सिध्धान्त को पकड़ कर उसी पर जादा काम कर लिया तो उस सिध्धान्त की प्रधानता जो हमारे को दिखाई देती है जो कभी शंकर में किसी तो शंकर, रामानुज, मद्व, आदी, आचारें के उपनिशद और गीता, इसके उपर जो उन्होंने भाष्य की है, अगर हम उनका ध्यान से तुलनात्मक अध्यायन करके देखें, तो इस बात की स्पष्टता हमें इस चीज से उभर कर आएगी, कि वाकई ये कहीं न कहीं, किसी किसी की रुची इतनी प्रबर होती है, कि वो एक ही सिध्धान्त को जादा महत्व देता है, तो इसे प्रकार आगम परंपरा के प्रसंग में भी, अगर हम देखें, तो काश्मीर शाइवाजारियों ने भी अद्वाइत वाद को ग्रहन किया, अपने अपने तरीके से ग्रहन किया, और उसमें से आचारे अभिनव गुप्त का जो सिध्धान्त है, जिसको हम एक मानते हैं, कि शास्त्रिय परंभारतिये, शास्त्रिय परंपराने, उनकी व्याख्या को सर्वश्रेश्ट रूप में मानेता भी प्राप्त हुए, इनके सिध्धान्त जो हैं शुद्ध अद्वाइत तो नहीं, किन्तु इसी श्रिंखला में देखे जा सकते हैं, बॉध्ध भी वहां देखिए आप अद्वाइत वाद बहां पर भी आपको मिलेगा, बुध्ध देव को तो आपका जो है अद्वयवादी कहा गया और उसका अमरकोष में हमें रेफरेंस भी मिलता है, तो बॉध्ध मत के जो भिनमत हैं, जैसे सौतरांतिक, वैभाशिक, योगाचार, माध्यमिक और माध्यमिकों हैं तो दे मेड़ इट अपॉइंट की वहां पर शुन्य को, शुन्य के सिध्धान्त को बिल्कुल चतुश कोटी वि दिला दी जाएं, और वयाकरणों को देखिए, वहां पर भी आपको अद्वाइतवाद मिलेगा, वयाकरण के मत में अखंड चिन्मय शब्द तत्व जो है, और शब्द तत्व कैसा है, अखंड लेकिन चिन्मय तत्व है, और जगत का मूल वही है, और यह एक और अभिन है त्रिपुरा संफ्रदाय में चले जाएं, वहां पर भी आपको अद्वाइत बार दिखाई देगा, और इसने जो मूल तत्व है, उनका महाशक्ती है, वै भी एक ही है, और अद्वितिय कही गई है, ब्रह्मा द्वाइत, शून्या द्वाइत, शब्दा द्वाइत, ये परमपरा को कही ना कही प्रभावित बड़े फलित रूप में प्रभावित किया है, सफल रूप से प्रभावित किया है, और आगम परमपरा में यही अद्वाइत, जो है, शैव, वैश्नव संफ्रदाय या शाक्त संफ्रदाय की रूप में प्रसारित होता हुआ, जो इक्षन ओबर कराता है वो कहते हैं कि इससे द्वाइत भंग नहीं होता जब आपने माया को मान लिया और ब्रम्ह को उससे अलग भी मान लिया तो ये आप कितना भी चाहें ये द्वाइत स्थापित हो गया कहीना के और अद्वाइत तत्व में एक अगर हम इस तरह का मान कि एक माया है और एक ब्रह्म है और माया जो है कही ना कहीं superior और inferior entities का कही ना कहीं भेद उत्पन होगा जिससे ब्रह्म में संकीनता आती है जिसमें कही ना कहीं उसका जो texture है वो बदलता है उसका texture जो है वो संकीन होने लगता है तो जीव और इसके साथ जीव और जडात्मक जो विश्व है और या जो विश्व वैचित्र है उसको भी कही न कहीं शैवाचारियों का ये मानना है कि जो अदवाईत परमपरा है बेदांत परमपरा है शंकर की जो परमपरा है वो उत्तर ठीक से नहीं दे पारी और इसी के चलते वो पूछते हैं कि जब मूल में जब एक ही अध़ए ज्यान तत्व है तब ये दवाईत का स्फुरण क्यूं होता है जब है एक तो फिर दो का अनुभव क्यूं होता है अध्यान का आश्रे है कौन अध्यान की प्रवरित्ती कहांसे और कैसे होती है इसका भी उत्तर हमें नहीं मिल पाता अगर हम अध्यवाइत आकस्मिक नहीं है। वह आत्मा का स्वातंत्र मूलक या कहें स्वेच्छा से ग्रहन किया हुआ रूप है। अग्यान को वो एक उबासी के साथ समझाने का प्रयास कर रहे हैं और विश्व वैचित्र भी इसी प्रकार अपने स्वरूप का ही विमर्श है ब्रह्मःवादी शुद्ध साक्षी चैतन्य को मानते हैं और इश्वरवादी परमतत्व का स्वातंत्र मूलक और कर्थित्व स् शांकर वेदान्त में आत्मा, विश्वतीन, सच्चेदानंद, एक, सत्य, निर्मल, निरहंकार, अनादी, आनंद, शांत, नित्यमुक्त, भावा भावहीन हैं किन्तु उसमें कर्थित्व नहीं हैं केवल एक कर्थित्व का एलिमेंट जो शैवाजारों ने डाला है या इक्स्वानेशन में भेहनता का कारण है ज्यान और किया जो है, इसमें लगभग एक ही है और आगमसंमत आत्मा सर्वदा पंच कृत्य कारी हैं सृष्टि, सतिती, संगहार, आनुग्रह करना और विल्य ये उसके पंच कृत्य हैं, इश्वार के पंच कृत्य हैं, जबकि य एक कृत्य जो है ये आपको शांकर वेदान्त में, क्योंकि कर्तृत्व नहीं माना गया तो फिर ये कृत्य कैसे उसमें लागू होगे, तो शांकर मत में ब्रह्मा का ये स्वभाव नहीं है, इसलिए ब्रह्मावाद में आत्मा का स्वस फुरंड वैसा ना होने के कारण ही, व अंकर शंकर ब्रह्म को सत्य माया को अनिर्वचनिय कहते हैं, ब्रह्म को सत्य और माया को अनिर्वचनिय कह देते हैं, और माया को सत्य नहीं मानते, और इससे उनका अद्वाइत एक्स्क्लूसिव हो जाता है, एक्स्क्लूडिंग हो जाता है, कहीं न कहीं, elimination करते हैं वो चीजों की renunciation based उनका जो अदवाइत है वो renunciation based हो जाता है जबकि आचार अभिनव गुप्त का जो है एक तरह से all embracing embracing all inclusive उनका अदवाइत माना जाता है अदवाइत शैव दर्शन की जो कुछ विशेशता हैं उसको हम समझने का प्रयास करेंगे प्रत्यभिग्या साहित से शैव संप्रदाई की सूचना हमें मिलती है और सिधान्त और आचार दोनों में ही जातिगत प्रतिबंध नहीं मिलता और इसका reference भी हमें मिलता है जात्याद्य पेक्षा काचित इश्वर प्रत्य विमर्शनी ज्यान और मुक्ती की जिसको भी लालसा है जिसकी भी इच्छा है वे शैव संप्रदाई का पालन और अध्याइन करने के लिए मुक्त हैं और कल भी शायद कुछ दीक्षा की बात हो रही थी तो उसके बारे में भी यहाँ पर इसकी स्थापना करते हैं कि दीक्षा बिलकुल दी जा सकती है किन्तो शैव धर्म का पालन करना और शैव धर्म की जटलताओं का शास्त्री अध्यान करना इसमें अंतर है अनुयाई होने के लिए द्रिड निश्चे होना इतना ही काफी है लेकिन अध्यान करने के लिए वेद, वेदांग, सरड़ दर्शन, व्याकरण, तरक, आधी सब इन ज्ञान का इनकी सबकी आवश्यक्ता निर्धारिक की जाती है तब ही वह प्रत्य भिग्या दर्शन की सुख्शमताओं को समझ सकता है सामान्यतया भार्दिय दर्शनों के सभी संपरदायों का उदेश्य साधक को आत्मसाक्षत कारने में सहायता करना और उस लक्ष प्राप्ती का उपाय बताने में है सभी मतों के अनुसार अज्ञान बंध है या बंध का कारण है और ज्ञान मोक्ष का कारण है और शेव दर्शन में बंध का कारण मल बताया गया है आनव मल, कार्म मल, माईी मल आनव मल जो है वो सहजात मल है और संपूर्टा की हानी करता है कि हम अपने अपने सेल्फ को संपूर्ण रूप से जब जान नहीं पाते समझ नहीं पाते तो उसका कारण जो है वो आनव मल कहा गया है और इसी के फालस्वरूप हम अपने यधार्थ को विस्मृत कर जाते हैं और यही विस्मृती को वापिस लाने का जो प्रयास है प्रत्यभेग्या दर्शन का पूरा-पूरा घे है। और यह माना गया है कि चाहे यह आनवमल जो है अनादी हैं लेकिन उच्छेद्य हैं यह ऐसा नहीं है कि यह हमेशा रहेंगे। और कार्ममल भी एक अनियत इच्छा रूप है आनवमल इसका स्रोथ है माया जनित वस्तूं के साथ आत्मा के अंगिनित संसर्ग उत्पन करता है और माई मल जो हैं यह मन और शारीरिक सीमाओ को रिफलेक्ट करता है आनव और कार्म मन और शरीर के सामर्थे को सीमित करते हैं प्रमाता को सीमित करने वाले जो तत्व हैं वो है आपके कला, विद्या, राग, नियती मतलब यह एक बहुत रिपोर्टिव एक तरहां से बहुत रिपोर्टिव फिलोसोफी होने लगती है एक समय के बाद पर मुझे ऐसा लगता है कि वही बात है कि अगर हम उद्बोधन नहीं करेंगे अगर हम इसको सुनेंगे नहीं अगर हम इसको समझेंगे नहीं तो इसकी गाइडलाइन्स को फॉलो करना भी उतना ही कठिन होता चला जाता है तो अग्यान का अर्थ ग्यान का अभाव नहीं माना गया बलकि उसमें एक सीमित होना जो है जो सीमित ग्यान जो है वो समस्या है और ग्यान ही चिदात्मा और विश्व के प्रती भ्रांत धारणाय उत्पन करता है शैवा दर्शन के अनुसार आत्म साक्षादकार के साथ ही ऐसा ज्ञान उत्पन होता है जिसमें विश्व की नई व्याख्या और समझ विद्यमान होती है इसलिए यह दर्शन आत्म दर्शन को प्रत्य भिग्या स्वयम को पहचानने से जोड़ता है प्रत्य भिग्या की विलक्षनता न तो मात्र प्रत्यक्ष में है और ना मात्र स्मृति में है अपितु दोनों के एकत्व में है प्रत्य भिग्या को उधारन के माध्यम से भी समझा जा सकता है नल और दमयंती के संदर्थ में जहां वे अपने पिता के दर्बार में दमयंती जो है वो नल के केवल गुणों को सुन रही है और उसने ही उसका परिणाम क्या है कि उसके गुणों को सुनकर वो एक मानस बिम्ब तयार कर लेती है तो अते इस मानस बिम्ब और वर्तमान प्रत्यक्ष नहीं किया है नल का लेकिन मानस बिम्ब और वर्तमान प्रत्यक्ष जो ह उसके यथार्थ विशे के अभेद का अनुभव प्रत्यभिग्या का मुख्य तत्व है। आत्म साक्षातकार कोई बौधिक ग्यान नहीं बलकि आध्यात्मिक अनुभव है जो वास्तव में दैवी कृपा या शक्तिपात का विशे माना गया है। रसी में सर्प की भ्रांती है। मर्ष को आचार अभिनव गुप्त जीवात्मा और विश्वात्मा के संदर्भ में समझाते हैं। प्रकाश की धारणा दरपण जैसी बताते हुए वो कहते हैं। जैसे बाहिय पदार्थ जैसे बाहिय कोई छवी दरपण में पढ़ती है तो वो प्रतिविम्बित होती है दरपण में। तो उस दरपण में उस बाहिय पदार्थ को अपने से अभिन दिखाते हुए अपना निर्मल स्वातंत्र जो है वो कहीं उसका खोता नहीं है। तो इसी प्रकार हमारे जीव पर भी जीव चैतन्य पर जितने भी बिम्ब पढ़ते हैं। वो बिम्ब जरूर हम उसका रूप के अनुसार बदल जाते हैं। लेकिन फिर भी हमारा जो अपना स्वभाव है जो निर्मल चैतन्य है वो परिवर्तित नहीं होता है। उसमें एक शमता हमेशा बनी रहेगी कि वो अपने स्वा को जान सकता है। और इसी को मानसेक बिम्ब संसकार रूप में प्रकाश से अभिन जब प्रकाश यहां पर वो यह भी पूछते हैं कि प्रशन यह भी पूछना जरूरी हो जाता है कि जब अन्धकार हो गया तो फिर वो दरपन में तो कुछ दिखाई नहीं देगा। तो फिर बाहरी प्रकाश की आवश्यक्ता क्या रही उस दरपन में प्रतिबिम्ब जो है वो कैसे उभर कर आएगा अगर अंधकार है तो यहां पर यह भी समझाते हैं कि नहीं मानसेक बिम्ब जो है वो संसकार रूप में प्रकाश से अभिन माने गये हैं और यदि जीवात में केवल प्रकाश ही हो तो वह है प्रतिबिम् गहन शकती तो फटिक मणी में भी रहती है तो फिर वो उसमें मणी में और जो guidance है हमारा जो आत्मा है उसमें क्या अंतर रहेगा तो इसके उपर भी कही ना कही मुझा लगता है कि एक विस्तरिच चर्चा हम कर सकते हैं इन प और उसको जड़ पदार्थों से अलग करता है वो है विमर्ष जिसका अर्थ है कि सभी प्रकार के प्रभावों से पूर्ण मुक्ति की स्थिती में अपने शुद्ध स्वरूप को जानने का सामर्थ है पोटेंशियल जैसे हम बोलते हैं जैसे अरिस्टोर्टल भी बात करता है एक्चुलिटी और पोटेंशियलिटी तो यहां पे भी यह देखे पोटेंशियलिटी का कॉंसेट जो है सामर्थ है यह विमर्ष के रूप में उभर कर आता है आंतरिक एवं बाहिये कारणों से आनुसार किसी भी दशा का स्मृती के माध्यम से उसको उत्वपन कर लेना ये जीवात्मा का प्रकाश विमर्ष में होने का अर्थ है और अर्थ है कि स्वतह प्रकाशित हम मनुष्य है उसका जीव जो है वो स्वतह प्रकाशित है संसकारों को अपने भीतर धारण किये हुआत्मा के संदर्भ में प्रकाश और विमर्श को अगर हम समझें तो सा स्वात्म भित्तव की जिस तरहां की जो कलपना है कि विश्व चित्रम उन्मी लेगदी वह विश्वात्मा अपने को आधार बना कर अपने ही भीतर से विश्व को प्रकट करता है जैसे मकडी का जाल की कलपना हम कर सकते हैं, अभिव्यक्ति एक विवस्थित क्रिया है और उसके लिए अपने भीतर के विद्यमान संग्रह से ही चैन करना होता है, अभिव्यक्ति की क्रिया में ज्यान, इच्छा, चेतना, आनंद, पूर्व निश्चित होती है, इसलिए विश्वात्मा के संदर अभिव्यक्ति का आधार प्रकाश और अभिव्यक्ति की शक्ति को विमर्ष कहा गया है। अभिव्यक्ति की शक्ति की शक्ति की शर्वक्ति काष्या गया है। कहीं परमसत्ता में भी परिवर्तन है और दूसरा प्रश्न ये भी है कि सारे आभास परमसत्ता के भीतर ही स्थित हैं तो इसे एक कैसे कहा जा सकता है जब multiple उसमें आभास उप्लब्ध हैं तो फिर वो reality भी multiple कहनी हमें मानना चाहिए तो चार प्रकार के परिवर्तनों को समझाते हुए आचारे अभेनप गुप्त इसका उतर देते हैं और वो कहते हैं आगम, अपाए, परिणाम और विकार ये चार तरहां के परिणाम हमें परिवर्तन दिखते हैं कि किसी चीज में मूल पदार्थ में कुछ जुड़ जाने से आगम हो गया, किसी चीज में से उसी चीज में से कुछ निकल गया, या क्षत हो गया, उस किहानी हो गई तो वो अपाए हो गया, परिवर्तन हो गया उसमें से जैसे दूद में से ही आपने आपका जो विकार है केवल उसमें आप मूल तत्व से आगे बढ़ सकते हैं और मूल तत्व से वापस उसी पर लोट सकते हैं जैसे सोना सोने से कड़ा बना लिया सोने का एरिंग्स बना लिया और उससे आपने वापस भी आप लोट सकते हैं तो इस तरह का जो आभास जो हमें उपलबध दिखाई देता है महेश्वर के जो भीतर हमारे हम जिसकी बात कर रहे हैं यह विकार जो है विकार जैसा महेश्वर में जो आभास है वो विकार के रूप में उपलबध होता है हमें और एक और जो हमें example मिलती है आचारे अभिनव गुब जो बहुत प्रयोग करते हैं वो है सागर और समंदर और लहरों का जो प्रयोग है उसको भी बहुत रेफर करते हुए वो बात करते हैं तो इसलिए परम तत्व में परिवर्तन यदि हम मानना ही चाहें तो मात्र प्रतीती के रूप में मान सकते हैं और दूसरे प्रश्ण के संदर में ये उत्तर दिया जाता है कि केवल वही सत कहलाएगा या कहलाया जा सकता है जिसका अस्तित्व हो और वो भी स्वतंत्र अस्तित्व हो अस्तित्व का मतलब स्वतंत्र अस्तित्व हो आभास अनित्य प्रतीतियां हैं इसलिए वास्तविक सत् ही मानी जाएगी तो महेश्वर अपने आपको शक्तियों के माध्यम से अभिव्यक्त करते हैं और उसमें सबसे महत्वपून दो शक्तियां हैं करत्रित्व शक्ति और ज्यात्रित्व शक्ति और शैवदर्शन शक्ति और शक्ति मान में अभेद मानता है और कही गई दोनों श च्वाद्र उसान चंतिंग है और विश्वात्मा को सागर कुछा्तर और जी बार बार वो इसी का उधारण देते हैं, तो अगर हम विश्वात्मा को सागर मान ले और विश्व सा Cash का मतलब है जो गौद को रहा है about तो विश्वात्मा की स्वातंत्र शakt्ति वह पहलो है जो आभासों की आंतरिक प्रिखता की अभिष्यक्ती करता है मतलब अब कितने सारे आभास है उस universal consciousness में तो वो सभी एक तो है नहीं अलग-लग आभास है तो अलग-लग आभासों की identity भी है उनमें कुछ difference भी है तो वो difference को जो पकड़ने का काम कर रहा है वो उसकी स्वातंत्र शक्ती से पता चलता है करत्रित्व शक्ती जिसको वो कह रहा है और ग्यात्रित्व शक्ती विश्व चैतन्य की वह शक्ती उस शक्ती का पहलू है जिसके द्वारा यह अपने भीतर विलीन असीमत पदार्थ राशी में से केवल कुछी वस्तों को प्रिथक रूप से अभिव्यक्त करने के लिए निकालते हैं और उसके लिए स्वरूपात उन्मगना भास्यती इस थिती में प्रमाता भी मात्र वस्तु की ही तरह उपलब्ध होता है मात्र वो भी एक अभिव्यक्ति किस तरह से बन जाती है जो प्रमाता है वो भी वस्तु मात्र ही बन जाता है तो इसलिए ज्यान का घटित होना विश्व चैतन्य के सागर में दो करंगों के उजसा ग्राहियत रहती है और दूसरा जो है जड़ता कि तरंग है और एक जो है कही न कहीं निर्मलता कि होने से उसमें एक चेतनागी वो एक जड़ा भास और मतल जो हमने शुरू में प्रश्मी किया था कि जड़ तत्व और चेतन तत्व को हम कैसे अड्रेस करेंगे जो की हमें शांकर वेदान्त में उपलब्ध नहीं दिखाई दे रहा तो वो कर्थित्व भाव और ज्यात्रित्व भाव के माध्यम से आचारे शंकर जो है उसको स्पष्ट करते हैं तो मुझे लगता है कि अद्वयत सिधान्त या शाइवाद्वय का जो सिधान्त हमें उपलब्ध होता है वो प्रत्यभिग्या दर्शन के माध्यम से कहीं न कहीं आभासवाद के माध्यम से कहीं न कहीं करत्रित्व ग्यात्रित्व शक्ति के माध्यम से स्वातंत्रवाद के मा जैचित्र जो हमें जो आभास के रूप में कुपलब्ध होता है या जो दिखाई देता है वो मात्र एक आनंद से या आनंद के माध्यम से उत्पन की गई हुई क्रिया है और जो मुझे लगता है कि फिलोसॉफिकली बहुत साउंड एक तरहां का आर्गुमेंट हमें देती है जिसके माध्यम से हम ये प्रस्थापित कर सकते हैं कि शैवा द्वाइबाद जो है वो कही ना कहीं एक स्टेप शांकर के अद्वाइत सिधान्त के से थोड़ा प्रबल है थोड़ा मैं ये इसको मुझे कहना ही पड़ेगा कि कही ना कहीं उसकी जो एक्स्पलानेशन है ऑल और एक्स्क्लूसिव के आधार के ऊपर हम इस चीज को प्रस्थापित कर सकते हैं। और वहाँ पे माया है, लेकिन यहाँ पे स्वेच्या, स्वात्म, भिट्व, विश्व, मुन्मीलाइति कि अपने में ही वो सब कुछ अपने विश्व को उपन करता है। उपन करना तो शब्दी गलत है। यह दार्षनिक शब्दी नहीं है विश्वों का। तो जो उन्मीलन और निमीलन की प्रक्रियां हैं, वो उसको एक नितांत इसमें सौंदरी भी ले आती हैं, भावपक्ष भी ले आती हैं, जो कि वेदांत में शायद संभव नहीं है। अलांकि इन विश्वों पे हम चर्चा करेंगे कि किस तरह से अद्वईत वेदांत का जो शुश्कता है, उस शुश्कता को अगर दूर करना है तो हमें काश्मी शैविजम के साथ चलना पड़ेगा, उसके भावपक्ष, उसके सौंदरी पक्ष और अभावपक्ष को हमें देखना होगा। तो आपने बहुत ही सुंदर और स्कॉरलर ली आपने बातें हमसे सांजी की हैं और हमारे ज्यान का विस्तार किया है, दृष्टी का विस्तार किया है, उसके लिए आपका हम आभार वेप करते हैं, लेकिन उससे पूरों जैसे की हमारी परंपरा है, एक ओपन हाउस डिसकुशन की, तो जिन भी प्रति भाग्यों की कोई कमेंट्स हैं, कोई प्रश्न हैं, जिग्या जिए सिधे प्रोफेसर आरल भट जी दिखाई दे रहे हैं, कल उनकी बड़ी सुन्दर अब्जवेशन्स थी, जिसने मुझे बड़ी प्रसंता हुई, सच मुझ आनन्द आया था आपकी कल बातें सुनके, उन्होंने अपना हैं, हापकड़ा किया है, तो मैं उनसे आपने जो बातें कहीं, मेरा ये हेड़पोन आटोमेटिकली बंद कर दियता है, उसमें शोर समझता है, कुछ ये, मेरी आवाज आ रही है, आरी है सिर, तो जो कुछ आपने बातें कहीं, तो मैं उनका अश्टो जी ने जो बातें कहीं, मैं सिर्फ आपको नमशकार करता हूँ, क्यूंकि काफी दिनों के बाद, बहुत दिनों के बाद, शायद पहली बार, एक ये फिलासिपिकल डिसकुशन हमें सुनने को मिला, जैसे आपने कहा कि, ये जो सारी बातें हैं, हम हमेशा एक शद्दालू की तरह ये बातें चलाते हैं, वो तो ठीक है, पालन करा जैसे किया, आपने नमशकार कर लिया, वो ठीक है, लेकिन जब हम समझने का प्रयास करते हैं, तो हमें बहुत विस्तार से आगे पीछे जाने की बहुत जरूरत है आपने बहुत अच्छी व्याच्चा की, इसमें कुछ नहीं सिर्फ मेरी अपी कुछ दुविदाएं हैं, मैं उनके बारे में आप से पूछना चाहूँगा, एक चीज़ मैं आप से रिकेस्ट करूँगा कि जो आपने एक कोट किया कि सच में संसार है ही नहीं, न गरहन करन एक जो सही बात है कि जो शंकर का विदान्त है, उसमें हमें ये कहीं न कहीं से वो भूसी आती है माया के सामने लाकर, तुवैतवाद की भूसी आती है, ये बात ठीक है, लेकिन एक और चीज़ है, जैसे आपने यहीं कहा कि संसार सच में है ही नहीं, जब हम सौतंत्री की बात करते हैं, तो हमारा प्रयास नमबर एक, उसकी तो मेरे हिसाब से उसका कोई मतलब ही नहीं रह जाता है, एक चीज़, दूसरे परम शिव, भगवान भी हम कहें, परम तत्वर, वो अपने से लीला करना चाहता है, सोईच्छा वो अवरुद हो रहा है, तो हम उसमें हस्तक्षेफ करके, जैसे कि हमारी सूच्छी है, कि हम उसको दुबारा जैसे परम जाम है, कि आपके जो जुगारी है, राक में अटकी हुई, उसको किसी तरह से फिर दुबारा सुपूरित कर दीजिए, तो जरूरत क्या है, अगर वो सौतंत्री से है, वो हमें ये चीज़ की एक रस्ता खोल देता है, कुछ नुकुछ करने का, कि हमने विद्या से बाहर जाना है, विद्या में जाना है, समझना है, लेकिन यहां तो सब कुछ अपने आप ही हो रहा है, सौतंत्री से हो रहा है, तो फिर मैं इंटर्फिर क्यों करूं इसमें मुझे एक चीज़ का थोड़ा सा ये रेफरेंस तो मैं आपको दे देती हूं, दूसरा जो आप कह रहे हैं कि संसार नहीं है, ऐसा नहीं कह रहे हैं वो, वो ये कह रहे हैं कि जब संसार जो है आभास है, और आभास किसका है, वो ईश्वर का ही है, शिव का ही है, महेश्वर तो उसी में से जब चीज जो उत्पन हो रही उत्पन जैसे का नहीं बाट वही है आपकी बात बिलकुद सभी हुआए जाथ हूए घई जा हूए मैं यह कह रहे हूं कि जो आप यह कह रहे हैं कि हम इंटरफियर करते हैं मुझे यह expression समझ नहीं आया इसलिए मैं यह जानना जा रही हूं कि इस पर थोड़ा elaborate कीजिए कि interfere करने हम कैसे interfere कर रहे हैं जैसे कि जो यह सारे प्रमात्र जो भी stages आ जाती है आउरुद में पूरे जैसे इस में कश्मिर शेविजम में हम चेटीस तत्व की बात करते हैं अच् इच्छा स्यक्टी से पूंच गया तो अब प्रत्वी पर मैं पंचबूत अब इसको क्यों वापस दखेल हूं क्योंकि मेरा वही स्वरूप है मैं अपने अज्ञान में कितनी देर कोई जीवित रह सकते हैं अज्यान तो है ही नहीं नहीं यह तो स्वातंत्री है नहीं नही इस्थेटिक्स में उभर कर आएगा कि जब मैं कभी बनती हूं जब मैं कुछ रचना करती हूं तो मैं उस भाव को जो महेश्वर का स्वातंत्र है करत्रित्व है उसको मैं अपने कभी होने में अनुभूत कर सकती हूं लेकिन यह मेरा स्वातंत्र नहीं है कि मैं अपने ही जयसे मान लिजे कि, जिसको हम बोलते हैं, it is, Socrates का statement याद आरहा है मुझे, जो बोलते हैं, it is better to be a dissatisfied man तो समस्या यह है कि हम वो नहीं है, हम में एक dissatisfaction है अपने को जानने का, अपने स्वर को जानने का, जिसको मैंने कहा शुरू में ही कहा, कि self culture, self realization, self transformation, यह values तो स्वभाविक values हैं, आप reality और appearance के भेद को जिस दिन आपने address कर लिया, कि यह appearance जो मैं दिख रहा हूँ, यह मैं नहीं हूँ, पहली चीज तो यही हमारे को establish करनी पड़ेगी, कि यह जीवन के कौन सी अवस्था में यह encounter हमारा होता है, कि reality जो है, वो appearance से थोड़ी भिन है, अगर यह हमारा ground experience अभी नहीं हुआ है, तो यह बिलकुल आपका फ्रशन वाजिब है, कि मुझे क्या जरूरत है, कि मैं अपने, यह जो हमारा, जो mundane existence है, इस से उपर उठके हम, जो शिवतत्व है, वहां तक हम जाएं, हमें क्या आवश रकता है, यह बिलकुल आवश रकता नहीं है, मैं तो ऐसा मानती हूँ, लेकिन अगर आपका encounter हो चुका है, reality और appearance का, और आप यह मान चुके है, कि जो appearance है, वो reality नहीं है, मैं कुछ और हूँ, इस देह से अतिरिक्थ हूँ, अगर यह भावना ने अभी हमें ग्रसत नहीं कि है, तो यह प्रेशन आपका बिलकुल वाजिब है, कि मुझे कोई जरूरत नहीं है, मेरा जब तक खाना, पीना, मेरी सुविधाएं सुख, सुविधा मेरा चल रहा है, तो बढ़िया है, और बहुत सी मनुष्य जाती तो जीती, बहुत सी, मुझे लगता है 90% दुनिया इस वक्त जरूरत नहीं समझी, लेकिन आज हम यह चीज़ समझते हैं, कि जो पिग है, उसकी भी सोच है, यह तो इनसान सुक्रात के हिसाब से हुआ कि फूश नहीं है, लेकिन फिग के हिसाब से तो वो खुश है, यह चीज़ जह है, पहुत अड़ी परेशानी है, जब हम, मु असल मैं मैं जो इस वकत यहां पर खड़ा हूँ, इसमें मेरा कुछ भी नहीं है, ग्यान अगर है तो अगर हम मल सोचते हैं, अगर हम बाकी सारी कोश सोचते हैं, जितना भी सोचें, तो वो शंकर के माया के दूसरे नाम हुए, कोई परक नहीं पड़ा, अगर कोई भी मल मेरे को, मेरे शुवत्व को छुपा देता है, बंद करता है, दूर कर देता है, तो वो माया ही हुई, कोई परक नहीं पड़ा, सिर्पान में नाम बदल दिया, लेकिन अगर हम यह सौतंतरिये समझ लें, कत्व से अगर हम इसको समझ लें, तो न मल है, न मैं हूँ, न जे है, न अग्यान है, यह चीज मैं कह रहा हूँ, यह वाली बात एक्स्वियन नहीं हो रही है, जी, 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 कह रहा हूँ, ओके, मुझे लगता है, कि अगर इस, इसका एक पक्ष और, मुझे लगता है, हमें ध्यान में लेना चाहिए, डॉक्साब की बात को आगे बढ़ाते और बाकी लोगों से भी मेरा निवेदन रहेगा, कि अगर उनके कोई प्रश्न है, टिपनिया है, तो वो हमारे साथ सांध्या करें, इस सारे पक्ष को अगर इस दृष्टी से देखें, कि मैं मेरी जो सब्ता है, मैं उसका विस्तार जब करना चाहता हूँ, क्योंकि अभी तो मैं सीमा में हूँ, तो जब मैं विस्तार करने लगता हूँ, तो वहीं से सारी समस्यां खड़ी होती है, विस्तार करने में, कि मैं अपनी आँखों का विस्तार करना चाहता हूँ, अपनी सारी इंजलों का विस्तार करना चाहता हूँ, इसलिए तो मैंने टेक्नोलोजी बनाई लेकिन टेकनोलोजी से भी एक सीमा बन गई तो मैं उससे भी आगे जब जाने का प्रयाज करता हूं तो वहां पे वो बंधन वो मल वो सारे आते हैं और जिस खण मैं उसका उतक्रमन कर जाता हूं तो मुझे लगता है वो शिवत्व को मैं उपलब्द कर लेता हूं तो वो कोई वो मेरा स्वभाव है कि मैं अपना विस्तार करना चाहता हूं इस विस्तार के पक्ष से अगर इस प्रशन को आपके प्रशन को देखो बहुत मुलयबान प्रशन है तो उसके लिए आपको साधू बाद है निश्चित रूप से हम उसको लेंगे हमारे साथ विवाग पटियाला से भी जुड़ गए है बहुत अच्छी बात है प्रफेसर वीन अगरवाल जी भी है डॉक्टर रजय भारदवा जी किसी और का कुछ प्रश्ण है को टिपनी है तो प्लीज हमारे साथ सांजा करें और फिर उसके बाद प्रफेसर विशाल जी जो है वो ध अचलिए तब तक सुनीर जी जी नहीं नहीं होते और रिकार्ड नहीं होते और रिकार्ड होके पिर साजा किया जाए क्योंकि आने वाली पीडियों के लिए रहेंगे तो बहुत अच्छा होगा जी मैं दुपहर के बाद इसको दोनों कल का और आज का दोनों सांजा कर दूंगा यूट्यूब पर जी मैंडम सोल्फुल कनेक्शन क्या बात बहुत संदर क्रिपे आपना परीचे भी दे दीजे अन्यूज़ के लिए रहें बात बात बेंच्छाब अन्यूद्यूंजू प्रश्मेर जाने मैं दुबधूर्ट पभनात जी आत्रा में वीम तो इस्वर आशनम व्यरी बेखन Krvarts एफैर्ण मुड़ार्वाब लिध वहरर्वार्वा पलेद तक प्राव्तिक व्यंग तक झाऑ हो इंएट व्यूम्ट्याम व्यूम्टिक्व लाटर्वार्व कार्ण्छमी टो लृॉ童 a lot of influence. What is the connection between the Lord Bhaerav and the Kashmir? आपका प्रेशन है कि किसका भेरव का और काश्मीर और Bhaerav का क्या connection है काश्मीर और Bhaerav ये ये प्रेशन है I would like to rather somebody who is more familiar with this the spirit of Kashmir Shaivism and Bhaerav I would rather pass on to the question to the person because I am not a competent person on this लेकिन Bhaerav जो है वो शिव का ही एक प्रकार भेद है और Bhaerav वो उद्यमा जब आप सूत्र पढ़ते हैं तो Bhaerav को ही इस तरह का देवता जैसा आप देखते हैं उस रूप में नहीं बलकि उद्यम के रूप में वो है तो शिव का वो एक पक्ष है जो उद्यमिता के रूप में हमें प्रकट होता है और वो उद्यमिता जो है वो अपने स्वातन्त्र के लिए उद्यमिता का जो पक्ष है उस कारण उसको Bhaerav कहा जाता है लेकिन फिर भी इसका और विशेव इसतार हम ले लेंगे आपका प्रश्न महत्वपूर्ण है इसको ले लेंगे तो डाक्टर मंजू मीना जी और उसके बाद डॉक्टर अरुन कुमारुपाद जी कश्मी शेव दर्शनमें पूरा नहीं जानती हूंंपर मुझे आश् measurement करता है मुक्ष में दिना और अन्य जो भाटती दर्शन है वो एकदम से मतलब मुक्ष वो अवस्था है जहां नल रहते हैं एकदम तो मैं आपसे इसके बारे में जानना चाहती हूँ मैं हाँ जो अन्य दर्शन है उसमें मुक्ष एक अवस्था के रूप में है जैसे उसके लिए आप उसको इस तरह से कह सकते हैं कि मुक्ष जो है जहां ये भी परिभाशा मिलती है में कि जहां दुख नहीं है जहां कोई क्लेश नहीं है तो उसको आप योग में चले जाएंगे तो आपको समाधी मतलब कैवल्य प्राप्ति और उसमें विवेक ग्यान भी है. सांक्य दर्शन आपको कहएगा कि जहां विवेक जञण आपका आ गया और विवेक जञण का मतलब क्या है कि आपको इक पता होगी एक पुरूश है एक प्रकृती है एक चैतन्य है एक जड़ है अग यह तो हमें बता चल गया लेकिन हम तो मोक्ष में नहीं है तो किसका मतलब है कि कुछा भी बचा है आप ज्याए वेश्यशिक में चले जाएंगे तो अभ्युदय और निश्रेयस की कल्पना वहां पे बिलेगी वहां मोक्ष की उस तरह से बात नहीं है लेकिन मुझे लगता है निश्रेयस का जो संदर भाता है वो इसी line of thought को carry on करता है और उससे पहले वो अभ्युदय की भी बात करेंगे कि जहां पर आप overall development की बात करेंगे अरसा नहीं है कि आपको सिरफ spiritual salvation की ही बात करनी है आपको यहां पर क्यूंकि आपके चार पुरुशार्थ हैं तो आपको काम और अर्थ की भी आवश्रकता है तो इस तरह से बाता है कि मैं एक मिनट स्वारी मैं आपको disturb करेंगे यहां पर कश्मी शेयव दर्शन में ग्यान, इच्छा और क्रिया इसको लेकर जो बात कही गई है उसके कॉंटेक्स्ट में मोक्ष को समझना चाहती हूं ग्यान, क्रिया और इच्छा तो दिखे हमारे फेज़ हैं हमारे एस्पेक्स हैं मैं में एक नट जेसे मैं यह बोलती हूं कि कश्मी शेयव दर्शन में क्या होता है कि हम जब मोक्ष प्राप्ट करना चाहते हैं तो उसमें हम इच्छाओं के अंत की बात नहीं करते हैं यहां पर मोक्ष की उस तरह से शब्द इस्तिमाल नहीं होता समावेश यूज किया जाता है तो मैं मैं यह बोल रही थी कि कि कश्मी शेयव दर्शन में इच्छाओं के अंत की बात नहीं कहीं जाती है बताब इच्छाओं को साथ लेकर शायद ऐसा है ठीक है, इच्छाओं को साथ लेकर मतलब वो ये नहीं कह रहे हैं कि अगर आप में चोरी करने की इच्छा तो उसको भी साथ लेकर चलिए वोसनामावेश नहीं है तो इच्छाओं को लेकर मतलब हमें देखे, जो हम शब्द यूज करते हैं, जो भाशा का हम एक जिससे बोलते हैं ना जो फ्रेज यूज करते हैं जो हम शब्द यूज करें जैसे आप कह रहे हैं कि इच्छा ग्यान और क्रिया को लेकर हम मोक्ष प्राप्ति कर रहे हैं या समावेश करना चाहरे हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि यह इतने गंधीर प्रश्व होते हैं कि इसको इस तरह से अड्रेस करना मतलब वो मेरी अपनी अज्ञानता ही प्रकाशित करने वाली बात है कि अगर आप इच्छा ग्यान क्रिया के साथ दो शब्द मिला लें उन्मीलन और निमीलन तो आपको इच्छा ग्यान और क्रिया इनके जो इफ्रेंट आयाम हैं बाकी दर्शनों से वो स्पष्ट हो जाएंगे जब वही है लेकि जब शक्ति बात को जरूर डालिए एक शक्ति बात का संदर्भ मुझे लगता है जरूर डालिए क्योंकि ये भी क्योंकि वहां पे गुरू परमपरा को भी मान रहे हैं और गुरू के बिना भी आपके उपर ब्लेसिंग आ सकती है अनुपाय का जो अधना में रत रहें आप जो आपको जो करने लाइक है जो करनी है तो आप करिये और वोच्छी तो बात से तोड़ी तोड़ी है मुझे लगता है जो समाविश है वो अनुपाय के माध्यम से ही okay मैं एकिर करना चाहता हूँ अश्टू जी जो ये इच्छा की बात है इच्छा की जो बात है वो है ये अपने में मुक्ष के लिए जो रस्ते हैं उसमें सबसे सीधा रस्ता है इच्छा शक्ती का इच्छा शक्ती का वही सौतनत्री का reverse है कि मेरे में इच्छा जागरत हो जाए कि मैं मुक्ष में जाऊंगा तो यह सीधे के सीधे कोई क्रिया नहीं इसमे कोई तरीका नहीं जो ये चायद इच्छा से उन्हों ने ये समझ लिया कि जो मेरी Sense Addiction है वो इच्छा का मतलब नहीं है, इच्छा का मतलब है, जो सातंत्रिय का रिवर्स, रिवर्सल हो जाए, वही मुक्ष है, जी जी बिलकुल, और वो सूत्र भी है, सुच्छा सो भित्तो विश्वमन मीलाइती, ये सूत्र को हमें पता ही है, लेकिन मैडम मंजू, आपके प्रश्ण बड़े सुंडर है और मुझे लगता है कि थोड़ा साब किसी और को भी मौका दे दें, आपका प्रश्ण बात ले लेकिन धन्यवाद आपका, डॉक्टर अरुन कुमार उपाद्धे जी, इनका बहुत बड़ा काम है, और मैं उनसे निवेदिन करता हूं कि उन्होंने अपना हाथ कड़ा किया उनकी टिपनी या प्रश्ण जो भी है और शांत श्रति को शीव कहा गया है, दूसरा आपका, शीव सुप्र में या तंत्रा लोक में इश्वर की परिभाशा है, उसी अर्थ में गीता में उस सब्द का प्रियोग है, इश्वरा सर्वभूताना अंग्रदे शर्जुनति श्रति, नाम्यम सर्वभूताने यंत्रा अर्थ में ग्यान की प्राप्ति कैसे होगी, गीता में जो लिखा है, जितना साम आ रहा है, उतना ही हम जान सकते हैं, इसलिए वेदानां साम वेदूस में, उसमें भी परिग्याता का रत है, पूरा हम नहीं जान सकते हैं, तो जितना अधिक से अधिक जान सके हैं, उसकी प्रक्रियातन लोक में समझाई गई है, और किसी वियारत हैं, पूरून रूप से नहीं जान सकते हैं, उसका परिग्याता होते हैं, बतलब राउंड अबाउट वे में जो कहते हैं, लगवाग उसको जानते हैं, क्वंटम मे अनुपश्चता को प्राया उसी अर्थ में तत्य भिग्या शब्द का प्रियोग है बस मेरा इतना ही कमेंट था ने ने ये सुंदर कमेंट है एक अनुपश्चता है ये प्रतिभिग्या के साथ आपने एक नई डैमेंशन और जोड़ी है उसके लिए धन्यवाद और एक अंत कि टिपनी प्रश्ण डॉक्टर सरोजनी पंडिता जाहिए अपने को अन्म्यूट कर लिए अपने को अन्म्यूट कर लें प्लीज चलिए वो नहीं हो पारा किसी और का कोई प्रष्ण या किसी और की कोई टिपनी किसी का कोई और प्रश्न है क्योंके हम फिर इसको पूनता की और अग्रिपर कहें है सही नमस्ते सर सर आइंड़र राजश्री वासुदेवन नमस्कार मैंड़र हाँ that is the name of my organization is called Spanda Abhinava Holistic Initiative वाँ उसका नाम है ये sir I just want to add actually there was some question about this my feel is that what Abhinava is trying to say because he was also an artist he was a practitioner of art that instead of suppression of the desire it is worked out channelized through the artistic medium so it doesn't get suppressed but it is in a sense taken along in a channelized manner so that we realized Shiva and Shakti as the creative artistic and principle which is governing the world so that's just what I wanted to add my understanding is that because my work is on the Natishastra and Abhinava Bharati and I have realized that that is what is meant when we say that पिछाओं लेके जाते हैं ऐसे ही नहीं लेके जाते हैं बट चानलाइस्ट फोम में लेके जाते हैं सांदर ये शास्त्र से लेके जाते हैं और निश्चित रूप से बड़ी मुल्यबान है इसका ध्यान रखेंगे और अभी क्योंकि नेक्स्ट अपकमिंग वेबिनार्स में हम जब नाट्य शास्त्र और निट्य के ऊपर चर्चा करेंगे तो निश्चित रूप से आप से भी हमारा आग्रे रहेगा हाची सर धन्यवाद किसी और का कोई किपनी कोई प्रश्चन है ताकि किसी के कुछ पूर्ना भी व्यक्ति में या पूर्ना हंता के भाब में कोई कमी न रह जाए तो उसके बाद मैं दन्यवाद व्यापन करता हूँ मैंने एक request करनी थी कि मैंने वो मंतर के लिए request की थी शर्मा जी से अगर आप वो इनको सुनील रहना जी को बेज सकें या बेज देंगे उनको बेज देंगे मेरे पास पहुंच जाएगा बिल्कुल बेज देंगे देंगे तो आज के पूर्णा हंता के भाव के और अग्रेसर होने म चाहे कितना ही हम हो पाएं हो चार कदम, दो कदम, तीन कदम, एक अग्रेसरता का भाव और दूसरा व्यापकता का भाव तो अभिनल गुप्त से मुझे तो लगता है कि आज हमने ये दो बातें सीखी हैं कि हमारी दृष्टी जो आप जैसे कि ये इस स्लाइड में देख सकते हैं कि जब ये हम एवम में आग्यातम, ये एवम जो है ये बड़ा महतुपुन शब्द है क्योंकि हमने किसी एक खास एंगल से खास दृष्टी कूंट से ही चीजों को सुना होता है और खास दृष्टी से ही देखा होता है हम 30, 35, 45 डिगरी तक देख सकते हैं उतना ही हम सुन पाते हैं तो इसके बीच में हमारा जो जो ज्यान है वो सीमित ज्यान होता है जिसको आप आवरंट शक्ती कह देते तो उसका आज हमने विस्तार किया है अभिनव दुखती कृपा से और अगर सब भी हुए हैं हम दोनों ही बाते हुए हैं तो हमारा जृष्टिकोंट अगर आज 45 से 60 डिगरी या 70 डिगरी या 90 डिगरी तक भी गया है तो मुझे लगता है कि ये बहुत बढ़ी उखलब भी आज हमारे लिए रही हैं और ये प्रयाज करना ही हमारा उनके प्रती शद्धा सुमन अर्पित करने जैसा है आचारे अभिनव दुखते प्रती तो आप सब के सहयोग से आज हमने इस आनंद का अनुभव किया है कि अभिनव दुखत की अभिनवता को हम पहचाने और उनकी अभिनवता आनंद में ही है आनंद का अनुभव करने में ही है उसमें आप सबने सहयोग दिया है और विशेश रूप से आज की मुख्यवक्ता प्रोवेसर डॉक्टर शिवानी शर्मा जी उन्होंने जिस तरह से विशे को स्कॉलरली प्रतिपादित किया है तरक संगत रू है और हम उनके प्रती आभार विद करते हैं डिपार्टमेंट अफ संस्ट्रित गुरु नानक देव युनिवरस्टी अमरित सर्क्योर से निश्चतरूप से हम बहुत जल्दी ही दुबारा फिर मिलेंगे इससे पूर्व की हम आज का ये कारिकरम यहीं पूर्ण करें मैं आ लिंक जो है वो कुरुक्षेतर उनिवरस्टी के साथ मिलकर के है गुड़ गवर्नेंस के ऊपर है किरुके अगर आप की रुची है इंडियो नॉलेच सिस्टम्स में तो उसको आप जॉइन करेंगे समय यही रहेगा साड़े दस लेकिन लिंक थोड़ा डिफरेंट है और उ अगर तो उसको आप हमारे साथ जॉइन करते हैं और निकट बविश्य में आप साइंसेज और सोशल साइंसेज के ऊपर जो कुछ चर्चाएं होंगी उसमें आप हमारे साथ जुड़ें और अगर संभव हो तो हमारा जो वाट्सअप ग्रूप है उसको आप जॉइन कर सकते हैं मैं अपना नंबर इसमें चैट बॉक्स में शेयर कर देता हूं उसको आप नोट कर लीजिए और मेरे साथ आप जुड़ सकते हैं और नंबर दो गुरु नानक देव जुनिएस्टी डिपार्टमेंट अप संस्कित के दवारा सेटिकेट के लिए एक लिंक शेयर किया ग और अपना नंबर भी मैं शेयर कर देता हूं और बाकि मैंडम जो एस्टेटिक से स्पंध स्कूल से कृपया एक बार मुझे अपना नाम और नंबर भेज दीजेगा कहीं मुझसे मुझसे प्लेस हो गया था या मेरे ध्यान में नहीं है ताकि मैं आप से संपर्क कर सुआए आप लोगों के साथ एक से कि अश्टू जी यह आपका जो स्लाइड है इसमें याता का अश्टू जालना पड़ेगा थोड़ा सा इसमें वह करना पड़ेगा वह ओवर हो गया है कि अश्टू जी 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 मैं कर देता हूं सर्फ उसको तो फोड़ा सा एक मिनट मैं यह फॉर्म शेयर कर दूँ आप लोगों के साथ और फिर उसके बाद आप चैट बॉक्स में मैंने यह फॉर्म शेयर कर दिया है और कल की गूगल मीट का जो लिंक है क्योंकि वह दूसरा लिंक है कुरक्षेत्र निविश्टी का है तो उनके साथ हम जुटके कर रहे हैं तो वह मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं और इसके तरिक्त मैं आपना नंबर आपके साथ शेयर कर रहा हूं तो क्रिप्या आप कि आप कर लोग भी जिनको लगता है कि हमारा प्रयास युक्ति संगत है उचित है तो उसमें सहयोग कर सकते हैं तो आप क्रिप्या हमारे साथ जुड़े हैं वर्चप ग्रूप में और अलग-लग विश्यों को क्योंकि हमारी कोशिश यह है कि किसी तरह थे यह जो सोशल साइंसिस हैं इनको हम दी कॉलनाइज करें और साथ ही जो है हम अपना जो आल्टिनेटिव मॉडल्स हैं थेोरीज हैं उनको हम प्रतिपादित करें तो यह सारे के सारे प्रियास उसी संदर में हम लोग कर रहे हैं तो धन्यवाद बहुत-बहुत आभार डॉक्टर भट बहुत सुखद आपसे चर्चा रही है बहुत संदर लगा तो मैं चाहूंगा कि आप हमारे आप लोग मीटिंग छोड़ सकते हैं थैंक यू एवरिवन थैंक यू सो मच